अरे भाई जिस चीज के लिए बना हुआ अदेश को आजाद कराने वाले व्यक्ति ने जो कहा रास्पिता ने और कितना नुकसान है और अब जो काबिल लोग हैं हम तो इसलिए कह रहे हैं कि वर्ल्ड हल्थ और्गनाज़सन जो पूरे देश दुनिया का सर्वे किया तो उसस उसने जो पूरे दुनिया का सर्वेक्षन करके और एक एक जगह का पता करके क्या कहा एक साल के अंदर एक साल के अंदर दोहजार सोलह में ही पूरे दुनिया में हर देश को मिला करके उसने जो किया और रिपोर्ट दिया कहा कि एक साल के अंदर सराब पीने से तीस लाख लोगों की मौत होती है बताइए आई चल रहा उनएस से कोरोना शुरू हुआ बीस एकईस अभी भी चला आई इतना तक में करके मने कुल मिला करके जोड लीजिये दो साल से भी जादे मान लीजिये की दो-दो महीना और जोड लीजिये कि दो साल चार महीना हो गया कुल मिला करके 23 में पूरे दुनिया में कितने लोगों की मौत हुई इतने दिन की अंदर भी अभी तक 30 लाख के नीचे है मौत 24 लाख की मौत हुई है आप ज़रा सोच लीजिये कि इतना गंदा चीज है कोरोना कोविट से पूरे दुनिया में 19 से लेकर कि अभी तक मरने वालों की कुल संख्या 30 लाख के नीचे है लेकिन दारू पीजिये गा तो एक साल के अंदर पूरे दुनिया में कम से कम 30 लाख लोग मरते हैं तो कौन सबसे बुरा चीजिए तास तो कौना के लिए दुनिया भर में इतना भियान और हम लोगों ने कितना चलाया लेकिन आप सोच लेजिए कि सबसे ज़्यादा मौत और सबसे ज़्यादा प्रकार की बीमारियां तो कौना से यह कौना से भी तो बीमारी हुई उससे भी ज्यादा दारू पीने से होता है